आप लोग अभी अभी इस construction site पे काम करने के लिए आया हैं इसलिए काम करते समय कैसे सावधान रहना है इसके बारे में हमारे safety engineer तुम लोगों को अच्छी तरह से समझाएंगे आईए मैं आप लोगों को safety induction room ले जाता हूँ सब लोगों को प्रणाम प्रणाम स्टर जी इस L&T ECC कंपणी में सुरक्षिता को प्रामख्य दिया जाता है आप में कुछ लोग पहले से ही L&T Construction कंपणी में काम करते होंगे और कुछ लोग नए नए आये होंगे अब मैं आप सब लोगों को site में काम करते समय कैसे सुरक्षित नियम लेना है इसके बारे में समझाता हूँ आप सब लोग सावधान से सुनकर इसके बारे में अच्छे तरह से समझेए हम सब लोग क्यों काम करने आते हैं बोलिए क्योंकि मेरे परिवार कुछ रहना है कमया तो ही का सकते है सर जी बिल्कुल ठीक कहा अपने अपने बच्चों की भविश्य के लिए और हमारे परिवार को खुश रखने के लिए ही हम लोग काम पे आते हैं पर ये सुब ठीक तरह से होने के लिए तुम लोग site में सावधान से काम करके घर लोटना है अगर सावधान से काम ना करें तो खत्रे आ सकते हैं इस वज़े से जो लोग काम करते हैं परिशन में पढ़ सकते हैं असावधानी के कारण काम करने वाले लोग कैसे आतंग में पढ़ सकते हैं जानना चाते हो पहला, सुरक्षन ना होने के कारण काम करने वाले लोग हाथ या पेर गवा सकते हैं कभी कबार खत्रे के कारण जान भी जा सकती है खत्रे से लगे हुए चोट बहुत धर्दायक और परेशानी देती हैं दूसरा, धुरगटना में चोट लगा हुआ आदमी चोट पूरी तरह कम होने तक काम पर नहीं आ सकता इसकी वज़े से कमाई नहीं रहेगी उपर से इलाज करने के लिए अपना ही पैसा खर्च करना पड़ता है तब उसका परिवार भूकी रह जाती है बच्चों की पड़ाई भी रुख सकती है तीसरा, दुरगटना के वज़े से आदमी अर्चन हो गया तो बाद में काम मिलना मुश्किल हो जाता है इसकी वज़े से उसका भवश्य प्रशनाद दख हो सकती है दुरगटना के वज़े से चोट लगा हुआ आदमी ही नहीं बलकि उसका पूरा परिवार दुख सागर में डूप सकता है इसलिए साइट में सावधान परकने के बारे में मैं आप लोगों को समझाता हूँ पहले सुरक्षा करने के सादुनों के इस्तमाल के बारे में मैं आपको समझाता हूँ हमारे शरीर में अती मुख्य भाग है सर सर का सुरक्षा करना अती अवक्षक है हमारी कंस्ट्रक्शन साइट में सर की सुरक्षा के लिए सेप्टी हेलमेट पहनना जरूरी है इस हेलमेट के बगैर construction site में कहीं भी घुमना मना है और उस हेलमेट को सर पर अच्छे तरह अज़स्ट करके पहनना जरूरी है काम करते समय कुछ भी किरने पर ये हेलमेट चोट लगने से बचाती है हेलमेट के रक्षना के बारे में समझ गए न? अभी welding करते समय आने वाले आतं को और कारपेंटरी काम करते समय निकलने वाली चूर्न और धूल से आखों को सुरक्षा करने के बारे में हम अब देखेंगे हमारे आखों को रक्षना देने के लिए site में अनेक उपकर्णों को इस्तमाल करते हैं उन चीज़ों को कहा और कब इस्तमाल करना है इसके बारे में आप लोगों को बताता हूँ इस चीज़ को कहा इस्तमाल करते हैं क्या कोई बता सकते हैं? welding करने के समय बिल्कुल ठीक कहा welding करते समय फेस शील्ड को मुख में पहनना है इसे हेलमेट के साथ भी पहन सकते हैं इसमें लगा हुआ काला शीश्या खतरना किर्णों से हमारे आँखों को बचाती है यही फेस शील्ड है इस शीशे को हमें कार पेंट्री ग्राइंडिंग करते समय जरूर पहनना है इसको पहनने से धूल या हानिकार किर्णों से हमारे आँखों को या मुख को इस शीशे के द्वारा रक्षना मिलती है यहे गॉगल्स यह आँखों के रक्षना के लिए है कांक्रीट या चिप्पिंग करते समय यह पहनना जरूरी है इन सब उपहरनों को हर एक जगह पर पहन कर सुरक्षिता से काम करना है आँखों के रक्षन के बर में समझ गये ना हमारे कंस्रक्शन साइट में सिमेंट इस्तमाल करते समय या रेत या मिठी इस्तमाल करते समय या सफाई करते समय हमें नोस मास्क पहनना बहुत जरूरी है क्योंकि इस तरह के जगग पर ज्यादा धूल या केमिकल पौडर हो सकता है इसके वज़े से सांस लेते वक्त ये सब अंदर जाकर रिदय संबंद व्यादी आने की खत्रा है उससे बचने के लिए नोस मास्क पहनना बहुत जरूरी है बस इतना ही नहीं नोस मास्क को अच्छी तरह पहनने का खयाल भी रखना चाहिए नोस मास्क के जरूरत के बारे में आप लोग समझ गए होंगे कंस्रक्शन साइट पर मेख और लोह चीजों के वज़े से पैर में चोट लगने से बचाने के लिए रक्षना लेना है इसलिए जूते पहना जरूरी है इसी तरह कॉंक्रीट और चीकर ज्यादा रहने के जगख पर काम करते समय गंबूट पहनना जरूरी है क्यूंकि सिमन्ट ज्यादा रहने के जगख पर पाम बहुत दिर रखने पर त्वचा संबंदित व्यादे आने की खत्रा है उससे बचने के लिए हमें गंबूट की आवक्षकता है पैरों की रक्षना के बारे में आप सब जान चुके हैं ये क्यों इस्तमाल करते हैं क्या कोई बाता सकते हैं? हाथों की रक्षना के लिए हाथे हमारे शरीर की एक मुख्य भाग है हमें साइट में काम करते वक्त हाथों को बचाने के लिए विविध हैंड ग्लोस इस्तमाल करने पड़ते हैं उन्हें कहां और कैसे इस्तमाल करना है इस बारे में देखते हैं पहले cotton glove with leather palm को चीजों को उठाते समय उधारन के लिए लोह चीजों और pipe जैसे चीजों को एक जगह से दूसरी जगह को ले जाते समय इस्तमाल करना है leather glove को welding और gas cutting जैसे काम करते समय इस्तमाल करना चाहिए और उसके सम्बंदित काम करते समय इसे ज़रूर पहना चाहिए PVC और rubber glove को cement concrete करने के जगह पर और रसायन सम्बंदित चीजों को इस्तमाल करते समय ज़रूर पहना है इन hand gloves को ठीक तरह से इस्तमाल करके हातों की रक्षा करना है construction site पर diesel generator और compressor जैसे यंत्रों के जगह पर काम करते समय ध्वनी कालुशे ज्यादा रहता है इस ध्वनी कालुशे में ज्यादा देर काम करने से कानों को भगिर्ता आने की खत्रा ज्यादा है इसलिए कानों की रक्षना के लिए ear plug और ear muff को जरूर इस्तमाल करना चाहिए और अब site में उँचे जगहों पर काम करते वक उपर से नीचे न गिरने के लिए कैसे सुरक्षा लेना है क्या किसी को मालूम है safety belt लगा के ही काम करना है ठीक कहा आपने इस safety belt को किन किन जगह पर कैसे इस्तमाल करना है मैं आपको बताता हूँ हमें उँचे जगह पर काम करने के समय गलती से नीचे गिरने से बचाने के लिए हमारे बदन पर इस safety belt को जरूर लगाना चाहिए अच्छा अब तक हम लोग सुरक्षा सादनों को इस्तमाल करने के बारे में जान चुके हैं हर एक आदमी खुद को और दूसरों को किसी भी तरक की तंग ना करके सुरक्षन से काम करना बहुत जरूरी है इसलिए हर एक आदमी को कितने ध्यान से काम करना पड़ता है इस बारे में सीधे साइट में जाकर देखते हैं सब लोग मेरे साथ चलिए साइट पे चलते हैं वहाँ पे देखिए इस तरह दो मीटर और उससे ज्यादा उंचे पर काम करने के समय सेफटी बेल्ट को पहनना बहुत जरूरी है सिर्फ पहनना ही नहीं इस सेफटी बेल्ट में जो लैन्याड है उससे हमारे सिर के उपर हमारे बदन के वजन को तोलने की तरह एक स्ट्रॉंग स्ट्रक्चर से निर्मान करना चाहिए क्यों सिर के उपर ही निर्मान करना है सर? क्योंकि ये लान्यार्ड अगर नीचे निर्मान करें तो लान्यार्ड की उंचाई दो मीटर रहने की वज़े से हम दो मीटर उंचाई से नीचे गिर सकते हैं ऐसे गिरने पर बाकी स्ट्रक्चरों पर गिर कर चोट लग सकती है इसलिए उसे सिर के उपर ही निर्मान करना चाहिए उदर देखिए वो आदमी जो पहना हुआ है उसे full body horns करके बोलते हैं इससे हम उपर से नीचे गिरने के समय हमारे बदन के वजन के साथ साथ वह भी stiff रहक चोट लगने से बचाती है आप लोग वहां देखिए वहां एक tower erection चल रहा है ऐसे खतरनाक स्थिती पर काम करने के समय वे लोग double land yard करके एक special safety build को लगा कर काम कर रहे हैं ऐसे समय में उपर जाते वक्त या उतरते वक्त दोनों land yard में कहीं एक land yard सभी समयों में अच्छी तर इसे इस्तमाल करना है बोलिए सर जी उन जैसे जगह पर चलने के समय हमें life line इस्तमाल करके एक जगह से दूसरी जगह पर चलना चाहिए उदर देखिए वहां काम करने वालों को safety build बानने के लिए जगह ही नहीं है इसलिए वे दो strong points को रस्ती बान कर उसको safety build को बानते हैं वह रस्ती उन लोगों को बचाती है इतना ही नहीं वह रस्ती 8 mm का wire rope या एक इंच का polypropeline rope होना ज़रूरी है उस रस्ती को 15 degree के angle में बानना चाहिए क्या हुआ? अच्छा हुआ देखें आप लोग इस floor open के नीचे safety net बानने के वज़े से वह नीचे नहीं गिरा safety net में गिरकर बज गया इसी तरह उपर से गिरने वाली किसी भी चीज़ को नीचे काम करने वाले आदमियों के उपर गिरने से ये safety net सुरक्षित से बचाती है वहां देखिए एक मीटर तक मतलब हमारे कमर के उपर तक ऐसा रक्षन बनाना अवश्य है देखिए इस तरह के loose material floor edge पर नहीं रहना है हमारे पैर लग कर वहां से नीचे गिरने की बहुत चांचस है इसलिए जिदर भी ऐसे चीज़ें हो सकती हैं वहां पर guard rails और toe guard रखना जरूरी है इतना ही नहीं floor edge के पास चीज़ों को रखना गलती है उन्हें edge से थोड़ी दूर तक रखना चाहिए सर जी वहां पर तोड़ी लोग कोद रहें वैसे चीज़ें में हमें कैसे सुरक्षित लेना पड़ता है समझाईए आईए हम वही जाके देखते हैं साधारने धर्ती के नीचे electrical cable, gas line, water line जैसे connections हो सकते हैं खोदने से पहले उस जगह पर null lane या gas lane है या नहीं खोदने की जगह सुरक्षित है या नहीं ये सब अपने supervisor से पूछ के बाद में खोदना जरूरी है उनके अनुदेश के अनुसार ही काम करना है उधारन के लिए electrical wires अगर है तो वहां insulated crowver ही इस्तमाल करना चाहिए इस तरह कोई भी गलती से अंदर ना गिरने के लिए खोदे हुए जगह के चारों और barrication लगाना जरूरी है खोदे हुए जगह को दिखवाने के लिए चेतावने board और रात में देखने के लिए electrical lamps लगवाना जरूरी है देखे ना खोदा हुए जगह से निकला हुए मिट्टी को कम से कम एक मीटर दूर पे फेकने से मिट्टी में बिना फसे वहां काम करने वाले लोग पसकते हैं इतना ही नहीं खोदा हुए जगह के आसपास किसी भी गाड़ी को आने से रोकना है डाड़ी को थोड़ी दूर में रोकना ही सब के लिए सुरक्षित है घड़े में उतर कर चैड़ने के लिए सीरियों का इस्तमाल करना ज़रूरी है क्यों सर घड़े को उपर से नीचे के तरफ तेड़ा कोद रहे है ओ, मुझे मालूम पिछले साइड पर काम करते वाक मेरे साथ काम करने वले साथी गड़े के अंदर दिवार को सीधा कोद रहा था जिसके वज़े से एक बार मिट्टी फिसल कर उनके उपर ही पढ़ गया इसलिए वैसे जगे पर मिट्टी की डर से बशने के लिए गड़े की दिवार को तेड़ा कोद रखे है ठीक कहा आपने, इस तरह कोदने से कुछ नहीं होता है इतना ही नहीं, उसके नीचे से सुराग डालना गलती है, मतलब अंडर कटिंग करना गलती है अगर पहले ही कंस्रक्षन के लिए कहीं खोद कर हुआ हो तो अपने सूपरवेजर को पूछ कर सुरक्षन नीएम से काम करना बहुत जरूरी है नहीं तो पास वाले कंस्रक्षन को हानी पहुंच सकती है उचे जगग पर सावधान से रहने के बारे में मैंने आपको बताया इन जैसे उची जगग पर चलने के लिए हम जिसका प्रयोग करते हैं उसका नाम है स्काफोल्ड उदर सावधान से काम करने के बारे में मैं आप लोगों को बताता हूँ आईए ऐसे scrub fold को यरट करने के लिए construction site में विविद मित्र रहते हैं सिर्फ वे लोग ही इसे यरट करना चाहिए ऐसे scrub fold में tag system होता है उसके बारे में किसी को मालूम है क्या? मालूम है सर, अगर उसका fold में लाल रंग tag है तो उस पे दूसरे लोग चटना मना है सिर्फ एरक किये लोग चट सकते हैं यही उसका अर्थ हैं सर ठीक कहा आपने तो फिर हरे रंग में tag रहे तो उसका अर्थ क्या है? मालूम है सर, उसका fold इस्तमाल करने के लिए तयार हैं सर बिल्कुल ठीक कहा अगर आपको काम करते वक्त इसमें कुछ गल्ती लगा तो इंजिनेर को बुला कर इसके बार में बताना चाहिए वहां के उसको ठीक करेंगे अन्य लोग उसे ठीक करना गल्ती है देखें क्या? अंदर के जैसे scrub fold में हर 6 मीटर के बीच में अच्छी तरह से structure बाढ़ना जरूरी है देखें इस तरह के scrub fold में हम खड़के काम करने के लिए scrub fold board इस्तमाल करना चाहिए और उसमें चर्ब के उतरने के लिए हमें सीडियों का इस्तमाल करना चाहिए उधर देखें बाजू में काम करने वाले न गिरने के लिए रक्षन देते हुए mid trail या top trail रहना चाहिए देखा वह काम करते वक्त फीचे आया है पर वह न गिरने के लिए वहां रखा हुआ top trail और mid trail रक्षन देती है वो क्या है सर? खुनसा वो वही है mobile scrap fold उस mobile scrap fold के नीचे चार चक्का होने के कारण एक जगह से दूसरे जगह को आसानी से चा सकते है देखो वह आदमी उसे कैसे रोक रहा है उस scrap fold के नीचे stopper को इस्तमाल करके रोक रहा है ऐसा करना गलती है कोई आदमी उपर काम करने के वक्त scrap fold को चलाना गलती है सिर्फ scrap fold नहीं साइट में हम लोग CD भी इस्तमाल करते हैं उसे इस्तमाल करते वक कैसे सुरक्षित रहना है इस बारे में हम लोग खुच जाके देखते हैं चलिए मिर साथ वहां देखिए वह क्यों गिर गया क्योंकि हमें कभी भी CD को 1-4 में जुका के रखना चाहिए वही ठीक है वह क्यों गिर गया क्योंकि वह CD अच्छे लकड़ी की बनी हुई नहीं है इसलिए अच्छे लकड़ी से बनाया हुआ CD ही हमें इस्तमाल करना चाहिए तूटी हुई CD को इस्तमाल करना भी गलती है ऐसे चीज़ों के उपर CD को रखके उपर चाहिए गलत बात है हम जो CD प्रयोग करते हैं वो वर्क प्लाटफॉर्म के उपर ये एक मीटर ज्यादा रहना बहुत जरूरी है उदर देखिए वो जो कर रहा है वही सही है CD को फिसले मिना रखने के लिए रस्टी से बाणना जरूरी है वहाँ देखिए वह बाणने के समय नीचे एक आदमी पकड़ के खड़ा हुआ है CD को रस्टी से बाणने के वक्त नीचे एक आदमी CD को पकड़ कर खड़ना जरूरी है बलकि CD में चड़ने के वक्त रंज को पकड़ कर संभाल के चड़ना चाहिए वही ठीक मार्ग है सीडियों को फ्लाट सर्फेस पे रखके चड़ना ही सुरक्षित है इतना ही नहीं एलेक्ट्रिकल खंबे के नीचे लोह की सीडि यूज़ करना गलत बात है सर वहां क्यों क्रेन को उप्योग करके काम कर रहे हैं अच्छा वो कभी-कभी वूची बिल्डिंगों पर स्क्रफोल का प्रयोग नहीं कर सकते इसलिए क्रेन का उप्योग करकर आदमियों को पहुंचाते हैं वहां कैसे सुरक्षन लेकर काम करते हैं जाने के लिए वहीं जाकर देखते हैं ऐसे क्रेन के केज में काम करने के वक्त केज के चारों और क्रेन के हुक को लगवाना ज़रूरी है बस इतना ही नहीं, वहाँ काम करने के वक्त safetyired बेल्ट को crane के hook को बाहना जरूरी है उसी तरह एक tagline को इस cage के साथ बाहनकर सुरक्षित से काम करना चाहिए अब तक सब जगह पर किस तरह सुरक्षित से काम करना है इस बारे में बोल चुका हूँ और अब किन-किन जगहों में कैसी मेटीरियल और एक्विपमेंट इस्तमाल करना है इस बारे में आप सब लोगों को बताता हूँ सुनिए साधारन में कंस्रक्शन साइट पर चीजों को यंत्रों के सहायता से एक जगह से दूसरी जगह को ले जाते हैं हातों से चीजों को ले जाना अच्छी बात नहीं है फिर भी कुछ आवश्यक समयों में हातों से चीजों को ये एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाते हैं ऐसे स्तितियों में कैसे सावधान से काम करना है मैं आपको अच्छी तरह से समझाता हूँ उदर देखिए हातों से वे लोग चीज़ों को एक जगह से दूसरे जगह पर ले जा रहे हैं ऐसे समय में कैसे सुरक्षित रहना है मालूम है क्या? उस आदमी की तरह किसी भी चीज़ को एक दम कमर चुका के उठाना गलत है उधर देखिए उनकी तरह किसी भी चीज़ के पास अपने पेर को रखना जरूरी है उसके बाद अपने हातों से उस चीज़ को कवर करके बलबूति से पकनना है इतना ही नहीं उस चीज़ को अपने उंगली से नहीं बलकि हाथ के गृप से समालना है उसके बाद अपने पीट को सीधे रखकर सास को अंदर लेकर चीज को उठाना है किसी भी चीज को उठाते वगद उसके पूरे वजन को अपने पैर में समालना चाहिए पीट से नहीं उसके बाद उस चीज को अपने शरीर से लगा कर एक जगह से दूसरी जगह को ले जाना चाहिए कुछ समय में ज्यादा वजन के चीजों को उठाने के लिए कम से कम चार या पांच लोग मिलकर ही उन चीजों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना चाहिए किसी चीज को उठाने से पहले जाने वाले रास्ते को साफ रखना जरूरी है और उस चीज को कितनी दूर पहुंचाना है इस बारे में पहले ही हिसाब करना चाहिए उस चीज को उठाने वाले सब लोग ये की हाइट रहना अच्छा होगा क्रेन इस्तिमाल करके उटाते ही न उस वक्त सुरक्षित से कैसे रणे सर बोलता हूँ एक जगग से दूसरी जगग को चीज़ों को पहुँचाने के लिए हम क्रेन इस्तिमाल करते हैं उस समय कैसे सावधन रहना है जानने के लिए उदर जाकर देखते हैं चलिए देखिए क्रेन द्वारा एक चीज़ को उठाने के समय चीज़ के नीचे उसका मूमन नियंतरन करने के लिए जरूर एक टागलेन बादना चाहिए कुछ खत्रा नहरने के लिए क्रेन का स्लिंगिंग केपैस्टी लोड से भी ज्यादा रहना चाहिए वैसे भी उसके नीचे कोई भी ना रहे तो अच्छा होगा इसलिए क्रेन द्वारा किसी भी चीज़ को उठाते वक आजू बाजू में किसी को भी ना रहना देना है उन्हें देखिए वे ठीक कर रहे हैं क्रेन द्वारा चीज को उठाने से पहले उसकी स्लीव्स ठीक ठाक है या नहीं देखना जरूरी है उदर देखिए ऐसे उपर उठाया हुआ चीज को अच्छी तरह से ठीक जगव पर चोड़ने के बगार बीच में लटका कर चोड़ना गलत है वो आदमी कौन है सर? कौन वह? वो है क्रेन द्वारा चीजों को उठाने या निकालने के बारे में हाथ दिखाने वाला सिगनल मैन उनके सिवा यह काम किसी को भी करना मना है वे लोग जरूर फ्लोरसन जाकेट पहना चाहिए सिर्फ यही नहीं वहाँ देखिए उधर दो सिगनल मैन है क्यों मालूम? यह क्रेन दो तीन बिल्डिंग के उस तरफ लोड को ले जाता है वहाँ पे दो सिगनल मैन उस क्रेन के मुवमेंट्स को कंट्रोल करते हैं उधर देखिए क्रेन जैसे यंत्रों को उन लोगों के बगैर कोई भी कंट्रोल करना गलत है उस साइट के बारे में पूरी जानकारी हुए सिगनल मैन ही सिगनल दे के काम करना है और क्रेन का हुक सेफटी लॉक से बंद करना अवश्यक है विद्युक्त की वज़े से आदमी को बहुत सारे वतंग पहुंच सकते हैं हमारे कंस्ट्रक्शन साइट पर विद्युक्त के द्वारा काम करने वाली यंत्र बहुत है इसलिए विद्युक्त से कैसे सावधन रहके काम करना है इस बारे में देखते हैं उधर देखिए वहाँ एक रेड हेलमेट पहना हुआ आदमी है न वही एलेक्ट्रिशन है इस तरह कवर करके रखना ज़रूरी है नुक्सान को देख रहे हैं न ऐसे वायर को बाहर रखने से हमारे जान को ही खत्रा हो सकता है वो गलत कर रहा है काम करने वाले लोग दोफेर में एलेक्ट्रिकल शिट के अंदर जाकर चीजों को रखना या वहाँ पे सोना गलत है एलेक्ट्रिकल बोर्ड में वायर घुसाना गलत है और रात में उन्चाई में काम करने के वक्त हालोजिन लाम्प इस्तवाल किया जाता है बल्ब जलते समय उसको एक जगह से दूसरी जगह को लाना गलती है वो आपके जान को खत्रा हो सकता है एलेक्ट्रिकल मिशिन को इस्तमाल करने के वक्त सब लोग एलेक्ट्रिकल शौक से बचने के लिए इस RCCB को इस्तमाल करना चाहिए सब विद्युक्तियंत्रों को यर्तिंग देना जरूरी है तब ही हम येलेक्टिकल शौक से बच सकते हैं और लोह से बने चीजों को येलेक्टिकल वायर्स के उपर से ले जाना गलत है आपने हमें विद्युद से कैसे सावदान रहना करके बोल चुके हैं वैसे ही साइट में जो हर एक मिशिन को कैसे सुरक्षन से इस्तेमाल करना है बोलिए जरूर सब लोग मेरे साथ आईए मैं आप लोगों को बताता हूँ देख लिया वह कैसे खत्रे में पड़ा इस तरह घूमने वाली परिक्रम पर काम करते समय टवल या मफलर पहनना गलत बात है वहाँ देखिए वहाँ आदमी लकड़ी को काट रहा है ऐसे काम करते वक्त उस यंत्र को गाड़ से पूरी तरह बंद करना जरूरी है ऐसे यंत्र चलने के वक्त उसके ऊपर पढ़ना या उसको ठीक करना या सुरक्षन कवच को निकालना खत्रा दे सकता है और काम पूरा होने के बाद मिशन को स्विच ओफ करना बहुत जरूरी है और यंत्र चलने के समय उसको हटाना या लूब्रिकेट करना गलत है क्रेन, बिल्डर हॉइस्ट, विंच इस तरह के मिशनों को ओत्रेक्स पसन ही ओपरेट करना है साइट में, विविद रिती में कैसे सुरक्षित रहना है करके देखे हैं सिर्फ हमारी रक्षा ही बस नहीं है, हमारे चारों और भी शुब्र रखना है हम काम करने के जगह कैसे सुरक्षित से रह सकते हैं इस बार में देखते हैं इधर देखिए ये जगह कितना सुब्र है, और इस जगह को देखिए, चीजे इधर उदर पढ़ी है, ऐसा हो तो हम कैसे सुरक्षित काम कर सकते हैं, तुम लोगों को कौन सा अच्छा लगता है और कौन सा बुरा लगता है, इसलिए इन सब को कैसे सुरक्षित रखना है इस बारे में देखते हैं, बगेर काम के चीजों को एक अलग जगग पर रखना चाहिए, ऐसे नहीं करना है, हमें पाइप्स, टाइल्स और चीजों को एक जगग पर जमा कर रखना चाहिए, और जमाये हुए चीजें हमारे हाथ को अपणना चाहिए, मतलब 5 फुट के उन्चाई तक ही रहना चाहिए, रास्ते में कौन से भी चीज को नहीं रहने देना है, ऐसे पिसले बिन नहीं रहने के लिए यंत्रों में डालने वाले तेल को नीचे नहीं गिरना है, गल्ती से गिर गया तो थभी साफ करवाना चाहिए, इस तरह की तंग से बचने के लिए मेखें ज ये जलाव साधनों को मतलब, पेट्रोल, डीजल को अलग जगख में रखना सब के लिए सुरक्षित है और इस तरह की साधनों से दूर रखना भी अच्छा है इन जैसे जगख में चेतावनी बोर्ड रखे सब को सूचित करना अच्छी बात है हमारे कंस्ट्रक्शन साइट पर कंप्रेस्ट गैस इस्तमाल करते हैं आईसे समय पर उस चीज को ठीक तरह कैसे इस्तमाल करना है इस बारे में देखते हैं Compressed Gas Cylinder को कभी भी Safety Valve Cover करके उसे सुरक्षित जगह पर बांद कर रखना है Cylinder को सीधा खड़ा रखना चाहिए Compressed Gas Cylinder को उसके लिए बनाया हुआ Cylinder Cards या Hand Trucks के सहाय से ले जाना चाहिए Cylinder को देखभाल से ले जाना चाहिए और उसके Safety Valve Covers ठीक तरह से बन रखना चाहिए Compressed Gas Cylinder को खीचना या डखेलना नहीं चाहिए Cylinder को ले जाने के वक्त कुछ लीक है या नहीं जानने के लिए साबुन के पानी का उपयोग करना चाहिए Cylinder को अति सुरक्षित से एक जगक पर रखना चाहिए Cylinder को हवा के ज्वोके से गर्मी और आग जैसे चीजों से दूर रखना अच्छी बात है Khali Cylinder को पूरी Cylinder से अलग रखना चाहिए Khali Cylinder को पहचानने के लिए YEMT Cylinder करके बोट रखना चाहिए इसी तरह पूरी सिलिंडर के पास भी फुल सिलिंडर करके बोर्ट रखना चाहिए मिरून कलर है तो वह असेटलन गैस सिलिंडर रेड कलर है तो वह LPG सिलिंडर होस जोइन्स के लिए ठीक तरह से और ठीक मेशिरमेंट की क्लाम्प इस्तमाल करना चाहिए ISI channel हुआ regulator और होस को ही इस्तमाल करना चाहिए ठीक तरह का tag या label नहीं हो तो वह सिलिंडर इस्तमाल नहीं करना है अगर फिर भी आग लग गया तो उस दुरगटना से बचने के बारे में अब आपको बताता हूँ construction site पर fire accident अगर हुआ तो जल से जल fire controllers उपयोग करना अवश्य है आग को रोकने के बारे में बताने से पहले आग कैसे लग सकती है इस बारे में बताता हूँ आग लगने का तीन मुख्य कारण होते हैं fuel जैसे चीज, oxygen और बहुत सारा गर्मी ये तीन मुख्य कारण होते हैं इन तीनों के कारण से आग लग सकती है इन तीन में अगर एग न हो तो आग नहीं लग सकती है इसी तरह आग लगने के वक्त हम अगर किसी एग को कम कर दें तो आग बुच सकती है आग को बुजाने के वक्त इन चीजों को ध्यान में रखने से आग को आसानी से रोग सकते हैं मामूल से आग को क्लास A, क्लास B, क्लास C, क्लास D करके चार विधानों में बोल सकते हैं लकडी, कपड़ा और कागस पे लगने वाले आग को क्लास A करके बोलते हैं मोम जो आग में जल्दी से पिगल सकती है और डीजल, पेट्रोल जैसे तेल के वज़े से लगने वाले आग को क्लास B बोलते हैं असिटलिन और LPG ग्यास से उगने वाली आग को क्लास C बोलते हैं potassium, magnesium जैसे chemical से उगने वाली आग को class D करके बोलते हैं A, B, C के वज़े से आग लगे तो हमें कैसे नियंत्रन लेना है इसके बारे में मैं आप लोगों को बताता हूँ site में आग रोकने के लिए इस तरह के लाल रंग के cylinder आप देखे होंगे dry chemical powder से भरा हुआ इस fire extinguisher के द्वारा class A, B, C से उगने वाली आग को आप रोक सकते हैं fire extinguisher को उपयोग करने के लिए पहले safety clip को निकाल कर इस plunger को दबाना चाहिए उसके बाद इस hose के जरिये एक सफेद रंग का powder बाहर आएगा उस powder को आग के उपर इस तरह मारना चाहिए यह powder आग के आसपास oxygen को control करकर आग को बुझाती है बस इतना ही नहीं, foam extinguisher के जरिये भी हम आग को बुझा सकते हैं ऐसे extinguisher को diesel और petrol से उगने वाली आग को बुझाने के लिए उपयोग करते हैं ऐसे extinguisher को उपयोग करने के लिए इस safety pin को निकाल कर उसके बाद plunger को दबाना चाहिए और hose के जरिये foam निकल के बाहर आती है इस foam को आग के उपर मारने से oxygen control होकर आग बुझाती है और carbon dioxide extinguisher को भी आग को बुझाने के लिए उपयोग करते हैं ऐसे extinguisher को B और C से उगने वाली आग को बुझाने के लिए उपयोग करते हैं safety pin को निकालने के बाद इस knob को खोलना है इस horn के जरिये CO2 मतलब carbon dioxide बाहर आकर आग से मिल जाती है इससे oxygen control होकर आग बुझ जाती है आग को रोकने के वक्त सबसे पहले हमें मुख्य नियमों को ध्यान में रखना है पहला, electrical machines में आग लगने पर आग रोकने के लिए पानी नहीं उपयोग करना है electric shock लगने की खत्रा है दूसरा, class ये आग को रोकने के लिए पानी और मिठी का उपयोग कर सकते हैं तीसरा, extinguisher को हवा मारने के तरफ उपयोग न करना है ऐसे करने से यह chemical powder आग को बिना लगे हवे में मिल जाता है चाओ था, CO2 cylinder यूज करने के वग, cylinder बहुत ठंडा रहता है इसके वज़े से cold burn होने की खत्रा है इसके वज़े से cylinder के metallic parts पे बिना हाथ लगये उपयोग करना है फायर एस्टिंग विशर को खोलने के वक, शरीर से दूर रखकर खोलना हमारे लिए सुरक्षित है नहीं तो, cylinder के pressure के वज़े से, cylinder का cap हम पर लगकर चोट दे सकती है आग लगना शुरू होते वक्त उसको बुझाना आसान है इसलिए आग लगते ही, fire resting visher को लाके आग को उसी वक्त बुझा देना बहुत जरूरी है अगर ना बुझा सके तो, अपने उपर अधिकारी को बुला कर बताना जरूरी है अभी तक, सावधान से काम करने के बारे में मैंने आपको बताया इस construction site पर नए नए आये हुए लोगों को कैसे काम करना है बोलता हूँ सुनिए सब लोगों को सावधान से काम करना है अगर किसी को खत्रा हुआ तो, अपने supervisor को बोल कर, first aid center को इलाज के लिए लाना है यहां काम करने वाले लोगों के सुवधा के लिए यह बनाया गया है अगर यहां पूरी तरह से इलाज ना हुआ तो, हस्पता ले जाके इलाज करवाएंगे वो आदमी गलत कर रहा है, चोट लगने पर किसी ना किसी दवा को लगाना गलत है आईसे वक्त पर, first aid center को जाना चाहिए हमें सुरक्षिता से काम करना चाहिए, यह गलत है construction site के अंदर, दारू पीना, cigarette पीना मना है और, site के अंदर, किसी भी गाड़ी को 20 किलोमेटर से ज्यादा चलाना मना है देखें क्या, गाड़ीयों को फीचे लेते समय, अच्छी रिवस होरन लगाना ज़रूरी है यह गलत है, किसी भी हालत में, रुके हुए गाड़ी के नीचे सोना, खत्रा हो सकता है construction site में, permission दिया हुआ आदमी ही गाड़ी चलाना है और, कोई चला नहीं सकते tractor, tire, गाड़ पे बैटना, या tractor के link पे बैट कर जाना, या खड़े हो कर जाना, गलत है ऐसे करना गलत है, site में खतरनाक चीजों से खेलना, या उससे दूसरों को भगाना गलत है अब तक, मैं आप लोगों को construction site पर कैसे सावधाने से काम करना है, और मशीनों में सुरक्षित से कैसे काम करना है, इस बारे में बता चुका हूँ इन चीजें को ध्यान में रखकर, आप लोगों को सुरक्षिता से और सावधान से काम करना है अब तक मैंने सावधान से काम करने के बारे में कहा अब तुम लोग जिस जिसको जो जो काम दिया हुआ है उस काम को ध्यान से करना शुरू करो बहुत शुप्रिया साजी आईए मैं आपकी ही इंतिजार कर रही थी काम पूरा हो गया ना आज का काम कैसा लगा बहुत अच्छा लगा आज हमें सुरक्षा के बारे में सिखाया वो मेरे लिए बहुत फाइदा है पापा मेरे लिए चॉकलेट लाने वाले ते ना लाए क्या हाँ लेके आया इस सब तेरे लिए पापा एक चॉकलेच बहुत अच्छे है